Hello friends, welcome to our channel crypto with Vishal. सदियों में कभी ऐसा होता है एक आध बार कि हमारी इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से crypto के बारे में कुछ अच्छा जो है यहाँ पे बोला जाए। वही चीज़ यहाँ पे हुई है और वो बोलने वाले भी हमारे प्रधानमंत्री जी हैं, तो ऑब्वियस सी बात है उसको डिस्कस करना तो यहाँ पे एक बार बनता है। तो बिजनेस टुडे में एक इंटरव्यू हुआ, वहाँ पे प्रधानमंत्री जी ने काफ़ी सारी चीज़ें बोली हैं जिसमें cryptocurrency के बारे में भी उन्होंने यहाँ पे बोला है। बेसिकली उन्होंने ये बोला है कि भाई ग्लोबल फ्रेमवर्क की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इन शॉर्ट में बता रहा हूँ आपको अभी, ग्लोबल फ्रेमवर्क की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, हम किसी भी चीज़ को इग्नोर जो है यहाँ पे नहीं कर सकते। क्या हुआ इसके बारे में स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा एक बैकग्राउंडर आपको लेके चलता हूँ पुराने ज़माने का। कई लोगों को शायद समझ में ना आए, पर आप अगर अपने घर में बात करेंगे किसी तो वो आपको समझाएगा ज़रूर इस बारे में। एक टाइम था नोकिया का मोबाइल फ़ोन चला करता था और वो आप ये समझिए कि मेरे हिसाब से 95% जो मार्केट था, इंडियन मार्केट अगर बोलूँ, वो पूरा का पूरा नोकिया ने कैप्चर किया हुआ था, 5% में बाकी प्लेयर थे। सडनली एक साल में ऐसा गेम चेंज हुआ कि सैमसंग ने पूरे का पूरा मार्केट को चेंज कर दिया। अब सैमसंग 80% आ गया, बाकी जो थे वो दूसरी तरफ पहुंच गए। क्यों? क्योंकि नोकिया ने सबसे बड़े लीडर होने के बाद भी जो एडॉप्शन है उसको यहाँ पे नहीं लिया। उसने बोला भाई मेरे लॉयल कस्टमर है, मेरे कोई एंड्रॉइड वेंड्रॉइड की ज़रूरत नहीं है, मेरा जो सिस्टम चल रहा है वही ज़रूरी है। अगर आप उसी को मैं यहाँ पे ऐड करूँ, जो हमारे प्रधानमंत्री जी हैं उन्होंने भी बोला, उन्होंने क्या बोला है कि जिस तरीके से रैपिड चेंजेस हो रहे हैं टेक्नोलॉजी में, वो ज़रूरी है कि उसको हम इग्नोर ना करें। There is no point in ignoring. साथ ही साथ इन्होंने ये बोला है कि भाई एडॉप्शन के लिए हम लोग हर जगह पे यहाँ पे तैयार हैं और उसी के हम लोग फोकस यहाँ पे कर रहे हैं। सेम टाइम पे उन्होंने बोला कि जो नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं उसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि रेगुलेशंस और फ्रेमवर्क को लेके आए, जो किसी एक कंट्री के बस की बात नहीं है, सबको मिलके करना पड़ेगा। साथ ही साथ इन्होंने बोला कि हम crypto की बात नहीं कर रहे हैं खाली, crypto तो है ही है, उसमें हम रेगुलेशन की बात कर ही रहे हैं, पर साथ ही साथ जो नई टेक्नोलॉजीज है, इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज हैं, उन सब के लिए भी एक ग्लोबल फ्रेमवर्क और रेगुलेशन यहाँ पे चाहिए। कुल मिला के बात यही है सिंपल सी कि ये चीज़ों को आप इग्नोर नहीं कर सकते। हम लोग ब्लैक रॉक तब से यहाँ पे चिल्ला रहे हैं, ETF आने वाला है, ETF आने वाला है अगले साल। ऐसा नहीं है गवर्नमेंट को नहीं पता। एक ऐसी कंपनी जो इंडिया की जीडीपी की 3 गुनी है, वो अगर यहाँ पे अपना ETF लेके आ रही है, अगर सारे एसेट मैनेजमेंट इंस्टीट्यूशन को मिला ले तो इंडिया की जीडीपी का करीब कितना बैठेगा, करीब करीब I guess 13-14 गुना बैठेगा। वो अगर अपने ETF लेके आ रहे हैं तो इंडियन गवर्नमेंट को भी यहाँ पे पता है, भले ही कितना आप अगेंस्ट कर लें, पर आप लोगों को भी ग्लोबल लेवल पे क्या चीज़ें हो रही हैं वो भी उस सब चीज़ों को यहाँ पे देखते हैं। और कई सारी इन्होंने यहाँ पे चीज़ों के बारे में बात करी, इन्होंने रेफरेंस दिए यहाँ पे। फिर इन्होंने एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ बोली है, वो ये है कि पिछले 9 महीने में हमने बहुत एफर्ट और एनर्जी डाली है यहाँ पे crypto एजेंडास के बारे में। तो ओवरऑल ये जो है मोटी मोटी यहाँ पे चीज़ें हैं। अब ये वाला जो लास्ट पॉइंट है ना, ये इंपॉर्टेंट भी है। क्यों? क्योंकि उम्मीद ये थी कि इस महीने के एंड में या फिर सितंबर में आपको एक ड्राफ्ट जो है मिलने वाला है। उसमें चाहे मैं IMF भी लगा हुआ था, उन्होंने मिलके, या फिर जो G20 India में हुआ, इंडिया को भी अपॉर्चुनिटी मिली, तो ये सब मिलके जो बिल बना रहे हैं उसका जो ड्राफ्ट है ना रेगुलेशन का, वो इस महीने के एंड में, ये महीना तो निकल गया पर अगले महीने आपको देखने को मिलेगा। उसमें काफ़ी हद तक चीज़ें जो हैं अब क्लियर होने वाली हैं। RBI ने कोशिश करी थी आर्टिकल्स के अकॉर्डिंग जो हमने पढ़े हैं कि भाई उन्होंने बैन वर्ड डलवाने की कोशिश करी, पर IMF ने वो मना कर दिया कि नहीं भाई बैन वर्ड हम नहीं डाल सकते। क्यों? क्योंकि हम तो रेगुलेशन कर रहे हैं। जब हमने रेगुलेशन वर्ड बोल दिया है तो बैन भी उसी के अंदर आएगा, हम स्पेसिफिकली बैन नहीं डालेंगे, इसको इतना नेगेटिव नहीं बनाएंगे यहाँ पे। और ये जो सारी चीज़ें हुई हैं, एक चीज़ फिर से क्लियर है यहाँ पे, इंडिया के अंदर या कहीं पे भी ग्लोबल लेवल पे जो G20 की मीटिंग हुई यहाँ पे, उसमें बैन दूर दूर तक नहीं है, एडॉप्शन करना पड़ेगा। और साथ ही साथ ये भी तय है कि एडॉप्शन और रेगुलेशन के बारे में जो हम बात कर रहे हैं वो इतना अच्छा नहीं आने वाला, आएगा तो हार्श ही, खराब ही आएगा। अब कितना खराब आएगा वो देखना है, पर ओवर ऑफ टाइम पीरियड बाद चीज़ें काफ़ी हद तक यहाँ पे मुझे लगता है सीमलेस होंगी, ईजी ईजी हमारे लिए होने लगेंगी। पर हाँ, जो फर्स्ट आएगा ड्राफ्ट उसमें काफ़ी चीज़ें हो सकता है बैन वर्ड यहाँ पे नहीं होगा, टैक्स के बारे में क्या बात होगी, किस तरीके से चीज़ों को कंट्रोल कर पाएंगे, क्योंकि एक ये भी कहानी है कि एक एक्सचेंज से दूसरे एक्सचेंज पे जब ट्रांसफ़र करते हैं crypto को तो हमें पता चले किसने किसको ट्रांसफ़र करा। वही ब्यूटी थी ब्लॉकचेन की, अब उसमें भी कंट्रोल चाहिए एक तरीके से। तो कैसी ऐसी चीज़ें डालने वाले हैं, जो ड्राफ्ट आएगा उसके अंदर, वो जब आएगा तब हम उस बारे में एक बार बात करेंगे। पर ओवरऑल यहाँ से एक चीज़ क्लियर है जो प्रधानमंत्री जी ने बोला है, नई टेक्नोलॉजीज़ का हमें welcome करना पड़ेगा, उनको इग्नोर करने का कोई फ़ायदा यहाँ पे नहीं है। पुरानी बहुत सारी चीज़ों से हम लोगों ने यही सीखा है, जो शायद उसी बेस पे प्रधानमंत्री जी ने भी ये चीज़ें बोली हैं। आप लोगों का क्या ओपिनियन है ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। bitcoin के बारे में बात करें तो जो स्टेबल कॉइन होता है ना, वही bitcoin यहाँ पे चल रहा है, जिसमें कोई मूवमेंट नहीं है, कैंडल ही नहीं बन पा रही है। इसीलिए कल भी मैंने आपको बोला था कि कुछ अपडेट नहीं है, bitcoin जो है फिलहाल अभी स्टेबल कॉइन के तरीके से एक्ट कर रहा है। कल से मंडे स्टार्ट होगा तो कुछ मूवमेंट की भी यहाँ पे उम्मीद है। तो ये था इस अपडेट जो प्रधानमंत्री जी ने बिजनेस टुडे के साथ इंटरव्यू में बोला है। आप लोगों का अगेन ओपिनियन जो भी होगा कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you friends.